नमस्कार, मैं हूं आरजे और हमारे एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। 2024 में बॉक्स ऑफिस पर कई फिल्म रिलीज हुई, लेकिन इनमें से कुछ कब आई और कब गई पता भी नहीं चला। वहीं अब हाल ही में ajaydevgan की फिल्म शैतान रिलीज हुई है, जिसने आते ही शानदार बिजनेस की शुरुआत की और ये फिल्म वीकेंड में भी अच्छा कलेक्शन करी रही है। इसी के साथ शैतान ने रिलीज के सातवें दिन 80 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। ajaydevgan और R Madhavan starrer horror thriller Shaitaan सिनेमाघरों में तूफान बनी हुई है। ये फिल्म उम्मीद से ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही है और जमकर कारोबार कर रही है। फिल्म का ट्रेलर इसके लिए काफी फायदे का सौदा साबित हुआ था। इसी के बाद से दर्शकों में इस फिल्म को देखने की एक्साइटमेंट भी बढ़ गई थी। वहीं जब शैतान सिनेमाघरों में पहुंची तो इसके वश में आने से दर्शक बच नहीं पाए और थिएटर्स तक खींचे चले आए। शैतान के भौकाल से बॉक्स ऑफिस भी हिल चुका है। 60 से 65 करोड़ के बजट में बनी ये फिल्म रिलीज के 4 दिनों में भी अपनी लागत वसूल कर चुकी थी और अब ये मुनाफा कमा रही है। इस सुपरनैचुरल फिल्म का क्रेज दर्शकों के सिर चढ़कर बोल रहा है। फिल्म की कमाई की बात करें तो शैतान ने पहले दिन 14 करोड़ 75 लाख से खाता खोला था। इसके बाद दूसरे दिन फिल्म ने 18 करोड़ 75 लाख की कमाई की। तीसरे दिन शैतान ने 20 करोड़ 50 लाख का कलेक्शन किया और चौथे दिन फिल्म का कारोबार 7 करोड़ 25 लाख रुपए रहा। पांचवें दिन शैतान ने 6 करोड़ 50 लाख कमाए और छठे दिन फिल्म ने 6 करोड़ 25 लाख का कलेक्शन किया और फिल्म ने सातवें दिन 5 करोड़ 75 लाख का बिजनेस किया। शैतान ने पहले हफ्ते में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 79 करोड़ 75 लाख का किया। फिल्म ने दूसरे वीकेंड के पहले दिन यानी कि आठवें दिन 5 करोड़ 5 लाख का बिजनेस किया। फिल्म ने 8 दिन में टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 84 करोड़ 80 लाख बिजनेस किया। शैतान ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ाया हुआ है। इस हॉरर फिल्म को दुनिया भर की ऑडियंस से काफी शानदार रिस्पॉन्स मिल रहा है। इसी के साथ शैतान ने वर्ल्ड वाइड जबरदस्त कलेक्शन भी कर लिया है। शैतान ने 8 दिन में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 122 करोड़ 25 लाख कर लिया है। हाल ही में शुक्रवार के दिन दो नई फिल्में रिलीज हुईं। पहली सिद्धार्थ मल्होत्रा की योद्धा और दूसरी अदा शर्मा की बस्तर द नक्सल स्टोरी। लेकिन इन दोनों ही फिल्मों का ajaydevgan की शैतान पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा और फिल्म को दर्शकों के द्वारा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।